हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 ऑफिशियल में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, आज की इस मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं। जैसा आप जानते हैं कि कल मॉर्निंग न्यूज़ आपको मिल नहीं पाई, तो आज मैं कई इंपॉर्टेंट न्यूज़ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो साथियों, इससे पहले कल मैंने एक क्वेश्चन दिया था आपको, परसों एक क्वेश्चन दिया था। क्वेश्चन था कि भारत में पहली ट्रेन कब, कहां और कितने किलोमीटर चली। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, मुंबई और थाने के बीच में चली थी 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। और कई बुक्स में 32 किलोमीटर है, कई बुक्स में 34 किलोमीटर है। तो इसका जो करेक्ट आंसर जो बताए हैं, Virendra Kumar, Kaviraj Tanu, doctor J R Nigam, Rukhsana Khan, Anju Kumari, तो इनके करेक्ट आंसर है। तो आज के लिए जो क्वेश्चन है वो मैं बता देता हूं। खालसा पंथ की स्थापना कब और किसने की? जो खालसा पंथ है उसकी स्थापना कब और किसने की? तो साथियों, अभी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट न्यूज मैं लेके आया हूं, एजुकेशनल न्यूज है। सबसे पहले बता देना चाहता हूं कि हरियाणा के अंदर जो सब इंस्पेक्टर की भर्ती परीक्षा थी उसमें कोर्ट ने जो एचएसएससी है उसको Notice दे दिया है। Notice क्यों दिया साथियों, बता देना चाहता हूं कि इसमें कोर्ट में मतलब केस किया गया था। केस क्यों किया गया था? क्योंकि काफी ऐसे क्वेश्चन थे जो ऑप्शन में मतलब आ, जो उन्होंने आंसर की भेजी तो उसमें वो गलत थे और उन्होंने वही क्वेश्चन जो गलत क्वेश्चन थे वही माने। तो जो स्टूडेंट्स थे, कैंडिडेट्स थे, उन्होंने उस पर केस कर दिया, ऑब्जेक्शन कर दिया कि जो ये ऑप्शन है ये गलत है, ये क्वेश्चन ही गलत है। मतलब जिस हिसाब से आप क्वेश्चन दे रहे हैं और जो ये आंसर मान रहे हैं तो ये गलत है, ऐसे नहीं है। तो साथियों, इन पर ऑब्जेक्शन उठाया गया है और एचएसएससी को Notice दे दिया गया है। अभी देखते हैं क्या फैसला आता है। हालांकि अभी Notice दिया गया है और जो एचएसएससी है उसको अभी अपना जवाब देना है। इसके बाद जो कुछ होगा आगे वो आपको बता दिया जाएगा। इसके बाद साथियों एक और अपडेट है आप लोगों के लिए। 923 टोटल प्रिंसिपल की Post है, मैं आपको बता देता हूं 923 टोटल प्रिंसिपल की Post है, जिसमें से सात सौ सैंतालीस खाली पद हैं।
सात सौ सैंतालीस खाली पद हैं। इसके बाद 50 को अन्य विभागों में भेजा गया है, मतलब 50 उसमें से क्या है, अन्य विभागों में भेज दिए गए हैं, लेकिन अब उनको वापस बुलाया जा रहा है। क्यों बुलाया जा रहा है? क्योंकि अभी प्रिंसिपल की जो पोस्ट है वो काफी खाली है और अन्य विभाग में आप उन्हें शिफ्ट नहीं कर सकते, कोर्ट ने ऑर्डर दिया है। तो साथियों ये अभी अपडेट है आप लोगों के लिए और जल्द से जल्द जो प्रिंसिपल की पोस्ट है उनको भरा जाएगा। अब ये सोचने वाली बात है कि इतनी पोस्ट खाली है और उनमें से भी 50 को आप अदर डिपार्टमेंट में शिफ्ट कर रहे हैं, तो शिक्षा व्यवस्था को कैसे सुधारा जा सकता है? तो कोर्ट ने सीधे तौर पे ये एक्शन लेने को बोला है कि जो 50 अन्य विभाग में आपने शिफ्ट करें, सबसे पहले तो वो वापस बुलाए जाएं और जो प्रिंसिपल की न्यू वैकेंसीज है जल्द से जल्द वो निकाली जाए, जिससे शिक्षा व्यवस्था को सुधारा जा सके। तो साथियों कोर्ट ने कल मतलब परसों जो अपडेट थी, मतलब काफी अहम फैसले लिए थे और उनके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियोस में भी डिस्कस करूंगा और जो न्यू टीचिंग रिक्रूटमेंट है उनके बारे में भी आपको कुछ बताऊंगा। तो साथियों अभी ये अपडेट है आप लोगों के लिए। और इसके बाद आपको पता होगा करनाल के अंदर जो आईटीआई स्टूडेंट था उसकी डेथ के बाद मतलब जो आईटीआई है उसमें काफी हंगामा चला हुआ है और हम उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द वो मामला शांत हो, क्योंकि जो वहां पर प्रिंसिपल थे उनका आरोप है कि पुलिस ने उनके साथ बदतमीजी की है, उनके कॉलर को पकड़ा है, ऐसे कुछ मामले सामने आ रहे हैं, लेकिन सच्चाई क्या है वो अभी कुछ नहीं पता। और उनका आरोप है कि पुलिस ने वहां पर मतलब मार पिटाई करी है और इसके बाद वहां पर जो सीसीटीवी कैमरे लगे हुए थे वो भी तोड़े गए हैं और पुलिस ने लाठीचार्ज किया था और उन पर हालांकि पथराव भी किया गया है, लेकिन जो एक्चुअल सिचुएशन है वो अभी बाद में निकल कर आएगी। लेकिन हम कामना करते हैं कि जल्द से जल्द ये ऐसी चीजें देखने को ना मिले हमें और जल्द से जल्द इन चीजों का सॉल्यूशन हो। तो साथियों ये अभी अपडेट है आप लोगों के लिए और जो साथी प्रिंसिपल पोस्ट की वेट कर रहे हैं तो जल्द से जल्द उनको वैकेंसीज देखने को मिल सकती हैं। और साथियों आपको बताना चाहता हूं 2019 के अंदर आपको बहुत सारी न्यू टीचिंग पोस्ट देखने को मिलेंगी। तो अगर आप वेटिंग में हैं, अगर आप न्यू टीचिंग पोस्ट की तैयारी कर रहे हैं तो जरूर से जरूर अच्छे से आप प्रिपरेशन करें। तो साथियों good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।